You know that Akhand Bharat में आज की countries like Indonesia, Afghanistan, Pakistan, Tibet, Bhutan, Myanmar, Bangladesh, Sri Lanka, Nepal आते हैं। केवल इतना ही नहीं, Malaysia, Philippines, Iran, Thailand, South Vietnam, Cambodia भी कालांतर में अखंड भारत के साम्राज्य के अंग रहे हैं। आज से दो हज़ार पाँच सौ इयर्स पहले हमारे देश पर विदेशियों ने आक्रमण किए। इसमें विशेष रूप से French, Greek, English, Dutch, Kushan, Shaka, Hun invaders मतलब nomadic people of Central Asia ने भी भारत को आज तक पच्चीस पार्ट्स में खंडित किया। सो now let's see कि ये सब एरियाज जो आज इंडिपेंडेंट कंट्रीज हैं वे भारत से कैसे अलग हुई। First country is Nepal. Nineteen hundred four में नारायण शाह ने नेपाल को इंडिपेंडेंट स्टेट अनाउंस कर दिया था एंड इसके बाद अंग्रेज़ों ने पहाड़ी राजाओं से समझौता कर नेपाल को एक आज़ाद देश का दर्जा प्रदान कर दिया एंड इस प्रकार नेपाल इंडिया से अलग हो गया। Pakistan, according to right wing historians, Indo Pak partition in nineteen forty seven Bharat का ट्वेंटी फोर्थ पार्टीशन था in last two thousand four hundred years. Independence के बाद मैक्सिमम मुस्लिम्स ने न्यू कंट्री बनाने की डिमांड की एंड पंद्रह अगस्त की आधी रात को पाकिस्तान नामक एक देश बना। थर्ड, अफगानिस्तान। अफगानिस्तान भी कभी इंडिया का पार्ट हुआ करता था और यहाँ हिंदू राजाओं का राज हुआ करता था। हिस्टोरियंस की माने तो इसे हिंदू राजा ने संधि के बाद सिकंदर को सौंप दिया था, जिसके बाद से यहाँ इस्लामीकरण हो गया। फोर्थ, भूटान। वैसे तो भूटान काफ़ी छोटा देश है, लेकिन यह भी कभी भारत का सेगमेंट हुआ करता था। भूटान ब्रिटिश रूल तक भारतवर्ष में शामिल था, लेकिन इंडिपेंडेंस के बाद इसने स्वयं को स्वतंत्र देश घोषित कर दिया और ये भारत से अलग हो गया। बांग्लादेश, ये देश भी भारत का हिस्सा था, लेकिन आज़ादी के समय यह पाकिस्तान को दे दिया गया था। लेकिन कुछ सालों में इस पर पश्चिमी पाकिस्तान का अत्याचार बढ़ने लगा था, जिससे बाद ये पाक से भी अलग हो गया। कंबोडिया, आपकी इन्फो के लिए बता दें कि कंबोडिया में world's biggest and largest temple है, जिसकी इमेज आप कंबोडिया के नेशनल फ्लैग में भी देख सकते हैं। ये भगवान विष्णु जी का मंदिर है, जिससे आप एस्टिमेट कर सकते हैं कि पहले यहाँ भारत का शासन हुआ करता था। सेवेंथ, ईरान। आज के ईरान एक अरेबिक कंट्री है, लेकिन पहले यहाँ आर्यन रह चुके हैं। ऐसा माना जाता है कि हिस्ट्री में भारत के आर्यन यहाँ आकर बसे थे, बट इसके नेबरिंग देशों ने रहने वाले इन्वेडर्स ने इसे अपने कंट्रोल में ले लिया।
Indonesia, आज ये दुनिया का सबसे बड़ा मुस्लिम देश है, लेकिन यहाँ पर भी कभी भारत का शासन हुआ करता था और ये भी कभी भारत का एक सेगमेंट और पार्ट हुआ करता था। And still many people living here practice Hinduism. Malaysia, most of the countries of East Asia have almost the same history, from which Malaysia is not untouched. पहले यहाँ हिंदूवादी लोग रहा करते थे, बट बाद में यहाँ भारत के बुद्धिस्ट फॉलोअर्स बसते चले गए और यह भी इंडिया से अलग हो गया। फिलीपींस, यह भी one of the ancient countries है जो कभी भारतवर्ष का लैंड हुआ करता था, लेकिन भारत के रास्ते यहाँ इन्वेडर्स पहुँच गए और इसे स्वतंत्र देश घोषित कर दिया। श्रीलंका, इस देश का मेंशन रामायण में भी देखने को मिलता है, क्योंकि रावण श्रीलंका का एक ही रेसिडेंट था। भारत से श्रीलंका जस्ट सैंतीस किलोमीटर्स दूर है। ये भी भूटान की तरह ब्रिटिशर्स के शासन तक भारतवर्ष का ही रीजन हुआ करता था, बट ब्रिटिशर्स ने इसे अलग नेशन बना दिया। म्यांमार, इस देश को हम बर्मा के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि भारतवर्ष में इसका नाम बर्मा था। जब अंग्रेज भारत आए तो उन्होंने इंडिया के साथ म्यांमार को भी अपने कब्जे में ले लिया था, जिसके बाद यहाँ भी सैकड़ों साल राज किया। थाईलैंड, ये देश के नाम सुनते ही we all think tropical beaches and according to Indian history इसका प्राचीन नाम श्याम देश था। यहाँ भी कभी हिंदू राज हुआ करता था, लेकिन यहाँ भी बुद्धिज़्म की पब्लिसिटी के कारण हिंदुओं की संख्या कम हो गई और ये भी इंडिया से अलग हो गया। तिब्बत, प्रेजेंट में तिब्बत पर चाइना का कब्जा है। चाइना ने ब्रिटिशर्स के बाद तिब्बत पर अपनी सेना भेजकर इसको फोर्सफुली कैप्चर कर लिया था। इसके बाद से ये दुनिया इसे चीन का हिस्सा मानती है, लेकिन सच्चाई यही है कि तिब्बत भारत का हिस्सा है। वियतनाम, इतिहास में यहाँ भी most of the people were Hindus, लेकिन धीरे धीरे यहाँ बौद्ध धर्म हावी होता गया। पहले इसे नेशन का नाम चंपा हुआ करता था। यहाँ हिंदू राज समाप्त होने के बाद यह अलग देश बन गया। अखंड भारत का सपना आचार्य चाणक्य ने देखा था, उसको साकार करना हमारा लक्ष्य है, हमारा टारगेट है। उसके लिए हमें व्यक्ति के अंदर के एक अच्छे चरित्र, आचरण, पवित्रता, कड़ी मेहनत, परिश्रम, बुद्धि, शक्ति, देशभक्ति एवं अनुशासन का निर्माण करना होगा, तभी हम वंस अगेन अखंड भारत बन पाएंगे।